नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। 2024 आंगनबाड़ी की बम्पर वैकेंसी निकल कर आ गई है। उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली एनसीआर, पश्चिम बंगाल, इसके साथ देश के अलग अलग राज्यों में भर्ती कब तक निकल कर आ जाएगी, फॉर्म भरना कब से शुरू कर दिया जाएगा, पूरी जानकारी आपको देने वाले। नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन कब आने वाला है, जो लोग कक्षा दसवीं पास है, स्पेशली महिलाओं के लिए सुनहरा मौका निकल कर आ गया है। इक्यावन हज़ार पदों की बम्पर नोटिफिकेशन का जल्द आने वाला है, इसका आवेदन कब से शुरू हो जाएगा, पूरी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। केवल महिलाएं यहाँ पे आवेदन कर सकती है। सुपरवाइजर की वैकेंसी कब तक आ जाएगी, इसके साथ यहाँ पे जो आंगनबाड़ी सहायक होता है, वर्कर होता है, उसमें देखिए कब तक फॉर्म भरना शुरू किया जाएगा, क्या आपको परीक्षा नहीं देना है? जी हाँ दोस्तों, बिना परीक्षा के देखिए आंगनबाड़ी की जो नौकरी होती है वो आपको मिलने वाली है और फॉर्म भरने का फीस भी नहीं देना है। तो पूरा डिटेल में आपको चर्चा करने वाले हैं। इसके साथ ऑफिसर आपको अपडेट भी दिखा देंगे कि कब तक आवेदन यहाँ पे शुरू होने वाला है। बस आपको क्या काम करना है कि इस वीडियो को पूरा देख लेना, उसके बाद आपके मन में जो भी क्वेश्चन, जो भी डाउट है वो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा रोजाना यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए पूरी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं कि 2024 के जो यहाँ पे आंगनबाड़ी की वैकेंसी निकल कर आने वाली है, इक्यावन हज़ार से ज़्यादा देखिए वैकेंसी निकल कर आने वाली, ऐसी देखिए मीडिया में खबर निकल कर आ रही है। तो कितना हद तक ये बात सही है, इसके साथ कौन कौन से राज्यों में फॉर्म भरना शुरू किया जाएगा, चलिए पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। सबसे पहले पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद आपके मन में जो भी क्वेश्चन, जो भी डाउट है, आप बिना देखिए यहाँ पे सोचे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको हमारे चैनल के माध्यम से बिल्कुल ही मिल जाएगा। तो चलिए आपको सब कुछ डिटेल में बताते हैं। 2024 की जो यहाँ पे आंगनबाड़ी की लेटेस्ट भर्ती निकल कर आ गई, किस तरीके से आपको इसके लिए अप्लाई करना, चलिए सब कुछ आपको डिटेल में यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, 2024 आंगनबाड़ी की तरफ से बम्पर वैकेंसी निकल कर आ चुकी है, जिसमें योग्यता दसवीं और बारहवीं पास रखा गया, कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2024 आंगनबाड़ी केंद्र में अगर आपको नौकरी चाहिए तो सुनहरा मौका है। मेरे पास लगातार काफ़ी सारे बच्चों का कमेंट आया था कि सर किस तरीके से इसके लिए आवेदन करना है, इसके साथ हमारे राज्य में भर्ती कब तक निकल कर आ जाएगी। बहुत सारे बच्चे मेरे पास कमेंट कर चुके हैं, तो आप भी नीचे तुरंत कमेंट करके बता सकते हैं कि भारत के किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं। इसके साथ यहाँ पे पढ़ सकते हैं 2024 आंगनबाड़ी की तरफ से बम्पर भर्ती निकल कर आ चुकी है। योग्यता आठवीं पास है, दसवीं पास है, बारहवीं पास है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे पूरा डिटेल ओपन होके आ गया। यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने डिटेल ओपन होके आ गया anganwadi recruitment 2024 apply online. सबसे पहले योग्यता की बात करें तो जो लोग कक्षा आठवीं पास है, पाँचवीं पास है, दसवीं पास है, बारहवीं पास है, डिग्री है, वो लोग भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि जिनके पास डिग्री है, जैसे कि जो लोग बीए किए हैं, बीएससी किए हैं, उनके लिए यहाँ पे सुपरवाइजर पोस्ट की वैकेंसी है। यहाँ पे देखिए अलग अलग राज्यों में भर्ती निकल कर आने वाली, लगभग इक्यावन हज़ार से ज़्यादा भर्ती निकल कर आने वाली है, जिसमें कि महिलाओं को विशेष तौर से छूट मिलने वाला है। आपको पता होगा कि जो आंगनबाड़ी की नौकरी होती है ये महिलाओं के लिए होती है। बहुत सारे महिलाओं को अभी तक नौकरी मिल भी चुका है।
यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश में अभी यहाँ पे देखिए तीन चार महीने पहले यहाँ पे लगभग यहाँ पे चौवालीस हज़ार पदों की बम्पर वैकेंसी निकल कर आई थी, जिसमें देखिए बहुत सारे महिलाएं फॉर्म भर दी हैं। उसको भी लेके मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ, उसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा। इसके साथ सबसे पहले यहाँ पे जो पचास हज़ार से ज़्यादा पदों की बम्पर वैकेंसी निकल कर आने वाली है, इसमें कौन कौन सी वैकेंसी है सबसे पहले आपको इसकी जानकारी दे देते हैं। तो देखिए सुपरवाइजर की वैकेंसी है, जिसमें योग्यता आपका स्नातक यानी जो लोग ग्रेजुएशन पास हैं वो लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे देखिए टीचर की पोस्ट की भर्ती निकल कर आने वाली है, जिसमें देखिए अलग अलग पोस्ट की भर्ती रहेगी। इसको यहाँ पे देख सकते हैं, जो यहाँ पे देखिए एक्चुअली भर्ती निकल कर आती है वो आपका वर्कर, मिनी वर्कर हो गया, इसके साथ हेल्पर पोस्ट की भर्ती है। जो आपका हेल्पर होता है इसमें योग्यता कम से कम कक्षा आठवीं और दसवीं पास होता है। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको देखने को मिलेगा। वर्कर में योग्यता दसवीं पास होता है। मिनी वर्कर की पोस्ट की बम्पर भर्ती निकल कर आने वाली है। लगभग चालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार पदों की भर्ती यहाँ पर निकल के आपको आने वाली देखने को मिल जाएगा। आपको ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म भरना पड़ेगा। इसका आवेदन जल्द शुरू होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा डिटेल ओपन होके आ गया है। सैलरी की बात करें तो सुपरवाइजर में यहाँ पे सात हज़ार से लेकर सैंतीस हज़ार छः सौ रुपये प्रति महीने पर मंथ आपको वेतन मिलेगा। देखिए दोस्तों ये शुरुआती वेतन आपको यहाँ पे दिया गया। इसके साथ टीचर पोस्ट के लिए आपको सत्रह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार रुपये पर मंथ वेतन मिलेगा। वर्कर पोस्ट के लिए यहाँ पे आठ हज़ार रुपये से लेकर नौ हज़ार रुपये प्रति महीने वेतन मिलेगा। मिनी वर्कर के लिए यहाँ पे तीन हज़ार से लेकर पैंतालीस सौ रुपये प्रति महीने वेतन मिलेगा। हेल्पर के लिए यहाँ पे बाईस सौ रुपये प्रति महीने वेतन मिलेगा। तो यहाँ पे जो देखिए वैकेंसी निकल कर आती है वर्कर और की पोस्ट की भर्ती निकल कर आती है, जिसमें महिलाओं को नौ हज़ार रुपये तक वेतन देखने को मिल जाता है। इसके साथ दो हज़ार चौबीस के लिए आपका एज लिमिट कितना रहेगा, तो यहाँ पे मिनिमम एज लिमिट अट्ठारह साल का रखा गया, मैक्सिमम एज लिमिट आपका यहाँ पे पैंतीस साल तक का रखा गया है, जिसमें कि कैटेगरी वाइज आपको छूट भी देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे anganwadi recruitment 2024 जो निकल कर आया इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो यहाँ पे सुपरवाइज़र के लिए आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसके बाद इंटरव्यू के माध्यम से आपको नौकरी यहाँ पे मिलेगा। इसके साथ टीचर पोस्ट के लिए भी आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। यहाँ पे वर्कर पोस्ट में मेरिट लिस्ट के आधार पर आपको नौकरी मिलेगी, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको करा लेना पड़ेगा, फिर आपको नौकरी मिल जाएगी। वहीं पे हेल्पर में भी देखिए बिना परीक्षा के नौकरी मिल जाती है। इसके साथ यहाँ पे फॉर्म भरने का फीस आपको कोई भी फीस यहाँ पे नहीं देना है। नीचे आप यहाँ पे आएंगे तो देखिए ऑल ओवर इंडिया के लिए अलग अलग वैकेंसी निकल कर आने वाली है। आवेदन करने के लिए आपको हमारे इस वेबसाइट पर चले आना होगा W W dot go vacancy dot in. इस वेबसाइट से आके आवेदन कर सकते हैं। चलिए आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया, सिंपली आपको इस पर ओके करना है। जैसे आप इस पर ओके करेंगे तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं ministry of women child development, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए। अब यहाँ पे आपको देखिए लेटेस्ट वैकेंसी का डिटेल देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए लेटेस्ट वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। जो भी वैकेंसी यहाँ पे होती है उसका डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि कितनी वैकेंसी निकाली गई है। इसके साथ अगर आप तुरंत अपने राज्य का डिटेल देखना चाहते हैं तो कैसे आपको देखना है कि आपके राज्य में कितनी वैकेंसी निकाली गई, चलिए आपको उसकी जानकारी यहाँ पे दे देते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मेरे पास कमेंट आ रहा था।
देखिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना, उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप कर देना डब्ल्यू सी डी और उसके बाद आप जिस भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप उड़ीसा से वीडियो देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश से वीडियो देख रहे हैं, बिहार से वीडियो देख रहे हैं, तो आपको डब्ल्यू सी डी बिहार लिख देना, या फिर अगर आप मध्य प्रदेश से देख रहे हैं तो चलिए आपको यहाँ पे देखिए कुछ भी लिख के आपको दिखाते हैं। जैसे कि उड़ीसा से मान लीजिए आप देख रहे हैं तो आपको उड़ीसा यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च कर लेना। जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से देखिए यहाँ पे रिजल्ट ओपन होकर आ जाएगा। सबसे पहली जो वेबसाइट आपको देखने को मिलेगी, देखिए गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा लिखा हुआ, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं department of women and child development. अब यहाँ पे देखिए जो भी वैकेंसी निकल कर आएगी देखिए उड़ीसा राज्य के लिए, उसकी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं, आपके सामने पूरा ऑफिशियल ये वेबसाइट है, इसमें जितनी वैकेंसी निकल कर आएगी, कौन सा अपडेट निकल कर आने वाला है, यहाँ पे देखिए जो भी लेटेस्ट वैकेंसी निकल कर आएगी, कॉल लेटर होगा, इसके साथ कौन सा नया नियम लागू होने वाला है उड़ीसा राज्य में। देखिए यहाँ पे पूरी अपडेट निकल कर आ गई, जैसे कि यहाँ पे आप इस चीज़ को पढ़ सकते हैं। अभी देखिए तीन घंटे पहले पोस्ट किया गया कि यहाँ पे देखिए पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा कि कौन-कौन सा बड़ा अपडेट यहाँ पे होने वाला है यहाँ पे आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए। तो अलग-अलग राज्यों की अगर आपको इस तरीके से डिटेल देखना तो यहाँ पे आप डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। जिस भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं आपको देखिए डब्ल्यू सी डी लिखने के बाद उस राज्य का नाम लिख देना है। उड़ीसा हो गया, राजस्थान हो गया, जैसे कि चलिए आपको राजस्थान भी लिख के दिखाते हैं। तो यहाँ पे उड़ीसा के आगे यहाँ पे चलिए हम इसको कट करके यहाँ पे राजस्थान लिखते हैं। तो यहाँ पे देखिए राजस्थान आ गया है। उसके बाद देख सकते हैं सबसे पहले जो यहाँ पे देखिए सर्च रिजल्ट ओपन होकर आ गया डब्ल्यू सी डी राजस्थान, इस पर आपको ओके करना। जैसे आप इस पर ओके करेंगे तो राजस्थान की यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने डब्ल्यू सी डी यानी महिला बाल विकास का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आ गया। जैसे कि आप इस चीज़ को देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे वेबसाइट ओपन होकर आ गया। यहाँ पे देखिए आपको जो भी डिटेल देखने को मिलता है, जैसे कि वैकेंसी हो गया, इसके बाद लेटेस्ट जो भी अपडेट होता है वो देखने को आपको मिलता रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आगे देखिए राजस्थान की तरफ से वैकेंसी जो भी निकाली जाती है उसका अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। पेज को रीलोड कर लेते हैं एक बार हम यहाँ से। चलिए यहाँ से आके फिर से इसको रीलोड करके ओपन करते हैं। तो यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं आपके सामने women and child development sector की तरफ से वैकेंसी निकल कर आ गई। देखिए यहाँ पे देखिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है राजस्थान सरकार की, आपके सामने देखिए इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। देखिए वुमेन चाइल्ड चाइल्ड डेवलपमेंट यानी दोस्तों महिला बाल विकास का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे देखिए जो भी प्रेस रिलीज होता है, जो भी वैकेंसी का अपडेट होता है, जो भी न्यूज होता है वो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे सही देखने को मिलता रहता है। लेटेस्ट अपडेट देखिए विभाग में कितनी वैकेंसी निकल कर आने वाली है, इसके साथ कौन कौन सा बड़ा बदलाव होने वाला है उसका पूरा डिटेल आपको देखने को मिलेगा। कौन कौन से जिले में देखिए नया टेंडर लिस्ट यहाँ पे जारी किया गया उसकी पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जिस भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको अपने राज्य में ही नौकरी चाहिए तो आप इस वेबसाइट पे आके पूरी जानकारी ले सकते हैं। कैसे जानकारी लेना, मैंने आपको पूरा जानकारी यहाँ पे दिया कि आपको यहाँ पे क्या टाइप कर देना है। यहाँ पे देखिए डब्ल्यू सी डी गूगल पे टाइप करके आपको अपने राज्य का नाम लिख देना जिस भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं। उसके बाद सिंपली आपको गूगल पे सर्च कर लेना है और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको हमारे और देखिए पूरी जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको हमारे इस वेबसाइट पे चले आना है W W dot go Vacancy dot in. इस वेबसाइट पे आएंगे तो आपको और भी बहुत सारे वैकेंसी डिटेल देखने को मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे apply link for top five government job दिया हुआ, बस आपको इस पर ओके करना है। ओके करते मानी यहाँ पे देख सकते हैं पूरा वेबसाइट ओपन होकर आ गया। सबसे पहले यहाँ पे परिवार कल्याण विभाग की तरफ से वैकेंसी निकल कर आ गई है। इसके साथ सचिवालय की भर्ती है, इसके साथ के वी एस केंद्रीय विद्यालय की भर्ती, इंडियन बैंक की भर्ती निकल कर आ गई, कांस्टेबल की पचहत्तर हज़ार पदों की बम्पर वैकेंसी है। इसके साथ I T B P की वैकेंसी है, बिजली विभाग की भर्ती है, समाज कल्याण विभाग की भर्ती है, नगर निगम की भर्ती है। तो जिस भी वैकेंसी की डिटेल लेना उस पर आपको ओके करना है। उसके बाद पूरी वैकेंसी की डिटेल आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसका लास्ट डेट आठ सितंबर दो हज़ार चौबीस से रखा गया है। तो इस तरीके से आपको वैकेंसी के लिए डिटेल चेकआउट करना है। उम्मीद करते हैं जानकारी समझ में आ गया होगा। वीडियो देखने के बाद अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट रह जाता है तो किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं नीचे वो भी कमेंट कर दीजिएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो तुरंत वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा रोजाना गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। मिलते हैं दूसरे वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।